जहे हिन दोस्तों, इंडिफन्स के अच्छ के इस एपिसोड में इंडियान आर्मी के एक ऐसे जगह के बारे में बात करेंगे जहाँ पर बनते हैं पैरा कमांडोस। मैं बात कर रहा हूँ इंडियान आर्मी के स्पेशल फोर्स ट्रेनिंग स्कूल की। ये वो स्कूल है जहाँ पर एक आम आदमी में से एक कमांडो बनाया जाता है इंडियान आर्मी के पेरस्फोर्स चूर्स को 1966 में रेज करने के कुछ समय के बाद ये पता चलता है कि इन स्पेशल फोर्स के कमांडो को पहतरीन तरीके से ट्रेन करने के लिए एक अलग के ट्रेनिंग होगी और उसके बाद 1993 में हिमाचल प्रदेश के नहान में इस तरह के एक प्लेस का सेट अप किया गया था इसका नाम दिया गया हर एक ओपरेशन के लिए तयार करने के लिए इस ट्रेनिंग विंग का स्थापना किया गया लेकिन डिसेंबर 1999 में इस विंग को री और्गनाइजड किया गया और इसका नाम दिया गया SFTS यानि कि Special Force Training School आज SFTS इंडियन आर्मी का Most Powerful Training School है यह वो स्कूल है जहां से बनते हैं इंडियन आर्मी का Most Dangerous Paracommandos यहां पर Paracommandos को Special Operations के लिए खास तरकी की ट्रेनिंग दी जाती है यह स्कूल सिर्फ उन्हीं लोगों का है जो Special Forces बनने के जजबा और जुनून रखते हैं Counter Terrorism, Arbor and Jungle Warfare, Counter Insurgency, Hand-to-Hand Combat में High Level की ट्रेनिंग स्कूल में दिया जाता है SFTS यानि कि Special Forces Training School का महौल एक दम अलग होता है discipline और महनस्तिक, खून पसी ने बहा कर Indian Army की एक soldier बनता है Special Forces Commandos SFTS का control एक Major General Rank के officer के हाथ में रहता है जो parachute regiment से बिलोंग करता है इमाचल प्रदेश के नहान में स्थित Special Forces Training School में एक आम अदमी में से एक कमांडो बनाया जाता है एक Army Man से One Man Army बनाया जाता है मैं चाता हूँ Special Forces Training School के training के बारे में एक specific वीडियो बनाया अगर आप मेरी वयज में इस तरह के वीडियो देखना चाते हैं तो प्लीज कमेंट बोक्स में लिखिए मैं इसके उपर भी ज़रूर वीडियो बनाया और अगर आप Indian Defense को सपोर्ट करते हो इस चैनल को सपोर्ट क कर लिए और इस वीडियो पे एक लाइक डे करके अपना सहमती बिल्कुल जताईए मैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिंग जबार हुआ